नमस्कार दोस्तों, भजन भक्ति में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको बताएँगे, अगर आपके जीवन में आर्थिक स्थिति सही नहीं चल रही, यानी कि आपके घर में अगर पैसे को लेकर बहुत ज़्यादा कमी चल रही है या आपको लगता है आपके कार्यों में गति नहीं है, माता लक्ष्मी अगर आप पर प्रसन्न नहीं है, तो आप आपको ऐसे दस कार्य बताए जाएँगे जिनको करने के बाद आपके जीवन में कभी भी जो है पैसे को लेकर कमी नहीं आएगी। करना क्या है, अगर आप कोई बिज़नेस करते हैं जॉब में, क्योंकि अगर जॉब और बिज़नेस सही चलेगा तभी आपके जीवन में जो है धन का आगमन शुरू होगा। तो सबसे पहले जो है हमें जॉब या व्यापार स्थल पे पैसे की शुरुआत करनी होगी। उसके लिए आपको क्या करना है, जॉब या व्यापार में सफलता के लिए आप सवेरे ब्रश करने के बाद जो है दो तुलसी जी के पत्ते जो है निगलें। इन्हें आपको चबाना नहीं है, इनको निगल कर आपको जो है ग्रहण करना है। इससे क्या होगा, आपके आसपास की जितनी नेगेटिव एनर्जीज हैं दूर जाने लगेंगी, साथ ही साथ धन का आगमन जो है शुरू होने लगेगा। आपको हर बुधवार वाले दिन जो है गणेश जी के दर्शन ज़रूर करने चाहिए। गणेश जी क्योंकि बुद्धि के दायक माने जाते हैं, संकट हरने वाले माने जाते हैं तथा विघ्न हर्ता गणेश जी होते हैं। सभी विघ्नों का नाश करते हैं, बुद्धिदायक होते हैं तथा रिद्धि सिद्धि के दाता होते हैं। तो बहुत सारी जो सिद्धियाँ होती हैं, रिद्धियाँ होती हैं या फिर जो जीवन के संकट होते हैं उन्हें दूर करते हैं। तो आप ऐसा एक नियम बना लीजिए कि आपको हर बुधवार को जो है किसी भी प्रसिद्ध मंदिर में जाकर गणेश जी के जो दर्शन है वो ज़रूर करने हैं। इसके अलावा करियर में अगर आप बहुत अच्छा चाहते हैं कि आपके करियर में आपको बहुत ज़्यादा जो है बेहतरी मिले, तो आपको अपने जीवन में जो है समय-समय पर भोजन का दान करते रहना चाहिए। भोजन का दान जो होता है मंगल ग्रह को उच्च करता है। मंगल ग्रह अगर उच्च हो जाता है तो आपके जीवन में अपने आप ही जो है शत्रु पीड़ा खत्म होती है, मानसिक चिंताएँ दूर होती हैं, साथ ही साथ जो धन है वो शुरू होने लगता है। हमको कभी भी अपने जीवन में जो है हरे पौधों को नहीं काटना चाहिए, ये भी एक बहुत बड़ा नियम होता है धन के आगमन को शुरू करने का। ज़्यादा से ज़्यादा पौधों को घर के बाहर लगाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हरियाली को जो है आपको बढ़ाना चाहिए, क्योंकि हरियाली जो होती है ये बुध ग्रह का प्रतीक मानी जाइए, शनि ग्रह को उच्च करता है। तो जब व्यक्ति अगर पौधे काटता है या व्यक्ति अगर पौधों, जैसे उसने घर के बाहर पौधे लगाए उनकी देखभाल नहीं करता है, तो राहु केतु के साथ शनि की पीड़ा भी उसे सहनी पड़ती है। वहीं अगर वो अपने घर में लगे पेड़ पौधों की सेवा करता है, पानी डालता है समय समय पर, थोड़ी सी जो मिट्टी है बदलता रहता है या हरियाली की तरफ ध्यान देता है, तो उसके जीवन में बुध ग्रह जो है बहुत उच्चता लेकर आता है। और बुध ग्रह अगर आपको उच्च का हो जाता है तो बुद्धि आपको प्राप्त होती है, धन के आगमन शुरू होते हैं, नई दोस्तियां आपको प्राप्त होती हैं, नए जो संबंध हैं, जो अच्छे अच्छे लोग आपसे मिलने लगते हैं। तो बुध ग्रह का उच्च होना बहुत ज़रूरी होता है धन के आगमन के लिए। तो आपको अगर सुख चाहिए, संपन्नता चाहिए, तो अपने घर के आसपास जितनी हरियाली हो सकती है लगाएँ और कभी भी भूलकर हरे पौधों को ना काटें।
इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि अचानक धन लाभ हो आपके जीवन में, तो बृहस्पतिवार जो होता है यानी गुरुवार थर्सडे का दिन जो होता है, इस दिन बहते हुए पानी में हमें जो है हल्दी की साबुत गांठ होती है जो, उसे बहा देना चाहिए। इससे आपका बुध ग्रह जो है उच्च का होने लगता है। इसके अलावा आपके घर के आंगन में सदैव तुलसी जी का वास होना चाहिए। तुलसी जी जो है एक अगर से ज्योतिष के माध्यम से ना देखा जाए, धर्म के माध्यम से ना देखा जाए, तो इसके जो है वैज्ञानिक जो रीज़न है वो भी बहुत सारे होते हैं। ये आपके घर में जो है नेगेटिव ऊर्जाओं को नहीं आने देता है, घर की शुद्धि बनी रहती है, वास्तु दोष दूर होते हैं। तो तुलसी जी अपने घर में हर किसी को लगानी चाहिए। तुलसी जी लगाने से क्या होता है, अगर आपके घर में नेगेटिविटी होती है तो तुलसी जी का पौधा जो है सूखने लगता है। इससे भी पता लगता है कि घर में कोई बड़ा वास्तु दोष है, तो आप किसी भी वास्तुशास्त्री को घर पर बुलाकर जो है वास्तु चेक करवा सकते हैं। इसके अलावा आपके घर में जो अगर कोई व्यक्ति तुलसी जी की सेवा करता है तो उसके घर में जो है विष्णु जी का साक्षात दर्शन उसे प्राप्त होने लगता है, आशीर्वाद प्राप्त होने लगता है। विष्णु जी की अगर अगर आपकी आशीर्वाद बनता है तो mata Lakshmi जी भी आप पर प्रसन्न होने लगती हैं। तो सुख संपन्नता के लिए आपको जो है तुलसी जी अपने घर में ज़रूर लगानी चाहिए। वहीं तुलसी जी के जो है तुलसी जी पर हमें तुलसी के सामने शाम के समय संध्या काल में जो है घी का दीपक ज़रूर लगाना चाहिए। परंतु रविवार वाले दिन आपको दीपक नहीं जलाना है, साथ ही साथ आपको रविवार वाले दिन जो है तुलसी जी में पानी भी नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखें। पैसा अगर लगातार आता रहे इसके लिए आप घर में जो है बहुत सारे जो फूल होते हैं, रंग बिरंगे फूल होते हैं, ख़ासतौर पे लाल और पीले रंग के जो फूल होते हैं, जासोन के जो फूल होते हैं, काफ़ी शुभ माने जाते हैं। तो घर में जो है अपने फूलों को अधिक से अधिक मात्रा में लगाने की कोशिश कीजिए। अगर ऐसा पॉसिबल नहीं होता हो पाता है कि ताज़े फूल लगा पाएँ, तो आप जो है घर को आर्टिफिशियल फ्लावर्स के द्वारा ही जो है सजाएँ। इससे आपके घर का वास्तु दोष दूर होगा, इससे आपके घर में खुशहाली आएगी। अलग-अलग रंग के जो फूल होते हैं अलग-अलग चीज़ों को दर्शाते हैं। जैसे अगर आप गुलाबी रंग के फूल लगा देंगे तो आपके घर में प्यार बढ़ने लगेगा, सफ़ेद रंग के फूल लगा देंगे तो आपके घर में जो है मानसिक चिंताएँ दूर होने लगेंगी। वहीं अगर अगर आप जामुनी रंग के फूल लगाते हैं तो घर में शांति होने लगती है, घर में अध्यात्म की ओर लोग बढ़ने लगते हैं। पीले रंग के जो फूल होते हैं पति पत्नी के प्रेम को बढ़ाते हैं, साथ ही साथ बच्चों का पढ़ाई में ध्यान लगाने लगते हैं। तो ये बहुत सारे वास्तु के हिसाब से फूल जो होते हैं बहुत मायने रखते हैं। तो फूल हमें ज़रूर लगाने चाहिए, ताज़े अगर हो सके तो संभव ताज़े लगाएं, ना हो सके तो फिर आप जो है आर्टिफिशियल फ्लावर का सहारा ले सकते हैं। अब हमें जो है घर में बचत और बरकत के लिए क्या करना है, तो आपको कभी भी घर में जो है ज़्यादा से ज़्यादा कूड़ा करकट जो होता है या जो चीज़ें आपके काम नहीं आती हैं वो आपको हटा देनी है। घर में जो है ज़्यादा दिन तक रखा हुआ जो कचरा डस्टबिन में भरा रहता है वो भी ना रहने दें। डस्टबिन जो होता है वो कभी भी किचन में नहीं रखना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। ये छोटी-छोटी बातें होती हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, इससे आपके घर में जो है बरकत लगातार बनी रहती है। घर में जो रोटी होती है अन्न का दान, सदैव हमारे बुजुर्ग कहते हैं जो घर की पहली रोटी है गौ माता को देनी चाहिए। गौ माता अगर घर के आसपास नहीं होती है तो पक्षियों में डालनी चाहिए, चींटियों को दे सकते हैं आप, गरीबों में दान कर सकते हैं, ज़रूरतमंदों में दान कर सकते हैं।
ऑफिस जाते वक्त अगर घर बीच में कोई मंदिर लगता है तो वहाँ पर बैठे गरीब गरीब जो होते हैं उन्हें हाथ में देते हुए जाएँ आप कुछ भोजन। इससे कभी भी आपके जीवन में जो है धन की कमी नहीं आती है। ये धन की बचत का और धन के आगमन करने का सबसे छोटा और आसान उपाय है। भोजन का दान मनुष्य जितना ज़्यादा कर सकता है उसे करना चाहिए। इससे नौ ग्रह शांति होती है। आपको इसके इस उपाय करने के बाद जीवन में कभी भी किसी पूजा पाठ को करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा इसके साथ आप पानी का दान कर सकते हैं। पानी का दान भी बहुत विशेष तौर पर मायने रखता है। आपके घर पे जब भी मेहमान आते होते हैं खास तौर पर हमें जो है उन्हें पानी ज़रूर पिलाना चाहिए। इससे भी घर में जो है सुख शांति का वातावरण बनता है। आपके घर का चंद्रमा और मंगल ग्रह उच्च होता है और आपके घर में जो है मानसिक चिंताएँ, परेशानियाँ, तनाव जो होता है उनसे छुटकारा मिलता है। अब आर्थिक लाभ चाहते हैं तो घर में जब पूजा पाठ होती है तो हमें सदैव जो है चंदन की धूप का प्रयोग करना चाहिए। चंदन जो है शिव जी को बहुत प्रिय है, चंदन जो होता है mata Lakshmi को बहुत प्रिय होता है, चंदन विष्णु भगवान को अति प्रिय होता है, चंदन जो है आपके ग्रहों को शांत करता है। वहीं अगर आपके घर में आप शुक्रवार वाले दिन लाल गुलाब की जो धूप अगरबत्ती होती है या धूप जिसे कहा जाता है, आपको वो जलानी चाहिए। इससे क्या होगा, आपके घर में शुद्धता बनती है और माता लक्ष्मी का साक्षात जो आशीर्वाद है आपके घर पर आने लगता है। आपको जो है कर्ज से मुक्ति अगर चाहिए तो मंगलवार को आप रात को 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें, पर ये पाठ जो होता है शुद्ध कपड़े पहनकर ही करें। अगर संभव हो तो नहा धोकर जो पूजा पाठ का जैसे हम तैयार होते हैं वैसे तैयार होकर उसके बाद ही करें। गंदे मोज़े, गंदे जो कपड़े होते हैं उसे धारण करके आप हनुमान चालीसा का पाठ ना करें, शुद्धता के साथ करें। आपके जीवन से जो कर्ज है वो दूर हो जाएगा, यानी कर्ज की मुक्ति ही हो जाएगी जीवन से। आर्थिक परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, शत्रु बाधा, मुकदमेबाजी या जीवन में अगर कोई और परेशानी है तो उससे आपको छुटकारा प्राप्त होने लगेगा। अगर संभव हो सकता है तो मंगलवार का व्रत भी कर सकते हैं, परंतु मंगलवार का व्रत जो है कुंडली विशेषज्ञ को दिखाने के बाद ही करें। जो हनुमान चालीसा का पाठ है ये कोई भी कर सकता है। रात को आपको करना है ये पाठ, यानी सूरज जब ढल जाए उसके बाद करना है और 11 बार करना है, इस बात का ध्यान रखें। किसी मंदिर में बैठकर करेंगे तो इसका फल जो है आपको 100 गुना मिलेगा। संभव ना हो तो घर पर ही कर सकते हैं, परंतु विशेष तौर पर मंदिर, मंदिर में बैठकर अगर किया जाए तो आपके जीवन में आपको इसका विशेष लाभ देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बताएंगे कार्यों में सफलता, यानी हर कार्य में अगर सफलता चाहते हैं तो आपको अपने जो धन होता है, जो जितना भी आप कमाते हैं उसका कुछ हिस्सा जो है निर्धन व्यक्ति को देना चाहिए, जिससे वो अपनी ज़रूरत का सामान खरीद सके। जब निर्धन व्यक्ति आपके पैसे से अपने घर के लिए कोई सामान खरीदेगा तो आपके जो ग्रह होते हैं वो आपको शुभता देने लगते हैं, साथ ही साथ आपके जीवन में जो है धन का आगमन होने लगता है और धन बढ़ने लगता है।
इसके अलावा अपने पर्स को आपको सदैव साफ रखना चाहिए, बहुत सारे बिल कचरा नहीं रखना चाहिए। आप जब सिक्के और नोट, कई बार मैंने देखा है कि पर्स में लोग जो नोट और सिक्के होते हैं वैसे ही फेंक देते हैं, तो आप जब उन्हें फेंकते हैं या अस्त व्यस्त तरीके से रखते हैं तब भी माता लक्ष्मी जो है आपसे रूठती हैं। तो नोट को और सिक्कों को अगर आपके पर्स में जगह ना हो तो सिक्कों के लिए एक अलग छोटा सा पर्स ले लीजिए आप और उसमें सिक्के रखिए। सिक्कों को ऐसे ही फेंक देना पर्स में और उसके बाद कहीं भी रख देना घर में आते से ही, वो जो होता है धन को बिखेरता है, यानी कि आपका धन जो इधर उधर इधर उधर पड़ा रहता है तो धन आपका जो है जीवन में अलग-अलग जगहों पे लगने लगता है। हमेशा धन और सिक्कों को समेट कर रखना चाहिए, पर्स के अंदर बंद करके रखना चाहिए, जिससे वो सदैव जो है बंद यानी आपके घर में स्थापित हो सके। जब हम हमारे नोट को, सिक्कों को जगह-जगह बिखेरने लगते हैं तो हमारे जीवन में भी जो धन और सिक्के होते हैं वो जगह-जगह रहने लगते हैं, यानी कभी मेडिकल खर्चे होने लगेंगे, कभी पैसा इधर-उधर जाने लगेगा, कर्ज की स्थितियाँ बनने लगेंगी। तो आपको धन को हमेशा समेट कर और पर्स में बंद करके रखना है ताकि आपके जीवन में भी जो धन होता है वो बंधा रहे। इसके अलावा शुक्रवार वाले दिन अगर कोई व्यक्ति व्रत रख सकता है तो उसके जीवन की जो सालों की दरिद्रता है, यानी जन्म जन्म की दरिद्रता जो होती है वो समाप्त हो जाती है। तो सभी भाई बहनों से मैं कहूँगी कि शुक्रवार के जो वैभव लक्ष्मी के व्रत होते हैं या शुक्रवार के माता लक्ष्मी के व्रत होते हैं वो ज़रूर करें ताकि आपके जीवन की जितनी भी दुख दरिद्रता है वो दूर हो। अगर आप वैभव लक्ष्मी के व्रत करते हैं तो आपके जीवन में अष्ट लक्ष्मी यानी जो आठ लक्ष्मी के स्वरूप है उनकी आशीर्वाद आपको प्राप्त होते हैं। विजया लक्ष्मी माँ होती है, ऐश्वर्य लक्ष्मी माता होती है, वैभव लक्ष्मी माता होती है, संतान प्राप्ति के लिए संतान लक्ष्मी माता होती हैं। तो अष्ट लक्ष्मी जो श्री यंत्र की जो विशेष कृपा है वो आपको प्राप्त होने लगती है। तो संभव हो सके तो शुक्रवार के जो व्रत होते हैं उन्हें शुरू कीजिए ताकि आपके जीवन में जो दरिद्रता है उसका विनाश हो, आपके घर की गरीबी दूर हो और साथ ही साथ आपके जीवन में हर सुख की आपको प्राप्ति हो। तो आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।